क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को यह बात शोभा देती है कि वो विपक्ष के नेता राहुल गांधी के बारे में भ्रामक प्रचार करें? कायदे से दोस्तों, मुझे झूठ शब्द का इस्तेमाल करना चाहिए, मगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं और ज़ाहिर सी बात है कि इस पद की इज़्ज़त करता हूँ। लिहाजा यह सवाल पूछना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आखिर क्या वजह है कि जिस प्रचार को हज़ारों फैक्ट चेकिंग साइट्स ने झूठा करार दिया था, राहुल गांधी के बारे में भारतीय जनता पार्टी के दो रुपल्ली ट्रोल जो प्रचार करते थे और उसे झूठा भी पाया गया था, प्रधानमंत्री उसे मंच पर दोहरा रहे हैं। प्रधानमंत्री ने क्या कहा मैं आपको बताता हूँ। प्रधानमंत्री ने कहा कि कुछ लोग आलू को सोना में बदलने की बात करते हैं। आपको याद होगा दोस्तों कि राहुल गांधी का एक बयान वायरल हुआ था। यह कहा जा रहा था कि देखिए, राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि एक तरफ़ से आलू डालो, दूसरी तरफ़ से सोना निकलेगा। राहुल गांधी ने दरअसल वो बयान खुद नहीं दिया था, वो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हवाला दे रहे थे कि प्रधानमंत्री ऐसा दावा कर रहे थे। ये राहुल गांधी का बयान नहीं था, वो सिर्फ़ प्रधानमंत्री का हवाला दे रहे थे। मगर मध्य प्रदेश की एक चुनावी रैली में प्रधानमंत्री ने यह भ्रामक प्रचार किया। इसलिए सवाल उठना लाजमी है कि क्या भारतीय जनता पार्टी हार के डर से बौखलाई हुई है? क्या भारतीय जनता पार्टी डेस्परेट हो रही है? आखिर क्या वजह है कि पार्टी के नेता भड़काऊ बयान दे रहे हैं? आखिर क्या वजह है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान के चुनाव में परम श्रद्धेय भगवान श्री राम के बारे में भी भड़काऊ बयान दिए जा रहे हैं? क्या वजह है? न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आज़ाद हैं तेरे। क्या मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी नहीं रह सकती? मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दरअसल कहा क्या है, फिर मैं उनका पूरा बयान भी आपको सुनाऊँगा। जैसे तैसे कुर्सी पाने के लिए Congress मध्य प्रदेश के लोगों से सोने का महल बनाने का भी वादा कर सकती है। सोने का महल देने का वादा करेगी और फिर कहेगी कि आलू से सोना निकालूँगा, फिर बनाऊँगा, लेकिन सत्ता मिलते ही Congress आपको भूलकर लूट का कारोबार शुरू कर देगी। ज़ाहिर सी बात है, यहाँ प्रधानमंत्री ताना किसी और को नहीं, राहुल गांधी को दे रहे हैं। तो यहाँ पर लाख टके का सवाल, आखिर प्रधानमंत्री नेता विपक्ष राहुल गांधी के सवालों का जवाब क्यों नहीं देते? सबसे पहले सुनिए प्रधानमंत्री ने क्या कहा, फिर मैं उसकी चर्चा करता हूँ।
जैसे तैसे कुर्सी पाने के लिए Congress मध्य प्रदेश के लोगों को सोने का महल बनाने का भी वादा कर सकती है। अब ये सोना कौन सा लाएँगे? आलू वाला। <laughs> कोई भरोसा नहीं, सोने का महल देंगे और फिर कहेंगे आलू से सोना निकालूंगा तभी बनाऊंगा। लेकिन सत्ता मिलते ही Congress आपको भूलकर लूट का कारोबार शुरू कर देगी।
दरअसल हो क्या रहा है दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में लगातार प्रधानमंत्री की तरफ से ऐसे बयानात आ रहे हैं जिस पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा हुआ है। मसलन प्रधानमंत्री ने यह बयान दिया था जो आपके स्क्रीन पर है और Congress का प्रचार तंत्र उनसे सवाल भी कर रहा है। प्रधानमंत्री ने क्या कहा था? प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की खबर, हाल ही में आपको याद है दिवाली के दिन वो हमारे सेना के जवानों के साथ गए, उन्होंने देखा किस तरह से सेना की वेशभूषा भी पहनी, बहुत अच्छी बात है, जाना भी चाहिए। अब प्रधानमंत्री ने क्या कहा आपकी स्क्रीन पर? प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले 30-35 सालों में एक भी ऐसी दिवाली नहीं हुई है जो मैंने सेना के जवानों के साथ नहीं बिताई। यानी कि सरल भाषा में कहा जाए तो प्रधानमंत्री ने यहां पर कहा था कि पिछले 35 सालों में हर दिवाली मैं सेना के जवानों के साथ रहा हूं। अब सोशल मीडिया में पलटकर लोग प्रधानमंत्री के इस बयान का हवाला दे रहे हैं जो आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें प्रधानमंत्री ने कहा कि मैंने हर दिवाली 5 दिन जंगल में बिताए जिंदगी के बारे में आत्ममंथन करने के लिए। तो लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि प्रधानमंत्री आपका कौन सा बयान सही है? वो बयान जिसमें आपने कहा कि पिछले 35 सालों से मैंने सेना के साथ हर दिवाली बिताई है, या फिर यह बयान जिसमें वो कह रहे हैं कि हर दिवाली मैं 5 दिन जंगल में बिताता हूं आत्ममंथन करने के लिए। और अगर आप आत्ममंथन करते थे प्रधानमंत्री, तो आत्ममंथन में आपके जहन में, आपके मन में किस तरह के विचार चलते थे? क्या उन्हीं विचारों का परिणाम है कि आप राहुल गांधी के बारे में भ्रामक बयान दे रहे हैं? क्योंकि राहुल गांधी ने जो बयान दिया था आलू और सोने वाला, वो ये दावा नहीं कर रहे थे कि एक तरफ से आलू डालो दूसरी तरफ से सोना निकलेगा, नहीं, वो प्रधानमंत्री के किसी बयान का हवाला दे रहे थे। तो इससे पता चलता है कि प्रधानमंत्री कहीं ना कहीं इन चुनावों में अब हार के डर से थोड़ा बौखला रहे हैं और यही वजह है कि इस तरह के बयानात लगातार आ रहे हैं। यह बहुत जरूरी हो जाता है प्रधानमंत्री के लिए कि वो विपक्ष के सवालों का जवाब दें, क्योंकि विपक्ष जो सवाल करता है सरकार को उसका जवाब देना होता है। सवालों के जवाब में आप उन्हें जेल में नहीं डाल सकते, जैसे कि आपने ManishSisodiya, संजय सिंह को डाल दिया। अब किन बातों पे उन्हें जेल में डाला गया कोई नहीं जानता है। इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है प्रधानमंत्री आप उनके सवालों का जवाब दें। और राहुल गांधी मध्य प्रदेश के चुनावी मंच से सवाल कर रहे हैं कि पिछले चार साढ़े चार साल में जो सरकार मध्य प्रदेश में चली है वो चोरी की सरकार है। बकौल राहुल गांधी आपके स्क्रीन पर, आपने पिछले चुनाव में BJP को नहीं चुना था, आपने Congress की सरकार चुनी थी।
ये आपकी चुनी हुई सरकार नहीं है, ये चोरी की सरकार है। सुनिए राहुल गांधी क्या कह रहे हैं।
आपने पिछले चुनाव में BJP को नहीं चुना था, याद रखिए, आपने Congress पार्टी की सरकार चुनी थी। ये जो सरकार है ये BJP की सरकार है, मगर ये चोरी की सरकार है। ये आपने नहीं दी, ये चोरी करके बनाई गई है। आपके आँखों के सामने ये सरकार आपसे चोरी करके ली गई है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि इस बार मध्य प्रदेश की जनता BJP को साफ बता दे, यहाँ पे 150 सीटें Congress पार्टी को आनी चाहिए, एक कम नहीं होनी चाहिए।
क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास इस सवाल का जवाब है? क्या प्रधानमंत्री इस सवाल का जवाब दे सकते हैं कि आज से चार साल पहले जब ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं वो Congress छोड़ के BJP की गोद में जा बैठे थे, उन्हें राज्यसभा का सांसद और मंत्री बना दिया गया था, तब प्रधानमंत्री से पूछा जाना चाहिए क्या ये जो पूरा ऑपरेशन हुआ था वो प्रधानमंत्री के कहने पर हुआ था? क्योंकि याद कीजिए दोस्तों, शिवराज सिंह चौहान ने आज नहीं चार साल पहले एक बयान दिया था, बहुत वायरल हुआ था वो बयान, जिसमें वो कह रहे थे कि भाई हमें प्रधानमंत्री कार्यालय की नाक बचानी थी, लाज बचानी थी। ये बयान था शिवराज सिंह चौहान का। इसीलिए राहुल गांधी जो ये सवाल पूछ रहे हैं, क्या इस सवाल का जवाब प्रधानमंत्री के पास है? यही नहीं दोस्तों, राहुल गांधी ने यह भी कहा कि नरेंद्र मोदी जी ने कहा था कि पंद्रह लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में डालेंगे, नोटबंदी कर काला धन मिटाएँगे। मध्य प्रदेश में लाखों लोगों की समय पर ऑक्सीजन और दवाई ना मिलने के कारण कोरोना से मौत हो गई। यही भाजपा की राजनीति है। तो भाजपा की राजनीति पर जो सवाल राहुल गांधी कर रहे हैं, क्या इन सवालों का जवाब है? सुनिए राहुल गांधी क्या कह रहे हैं।
नरेंद्र मोदी जी ने कहा था 15 लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूँगा, डालिए। नरेंद्र मोदी जी ने कहा था नोटबंदी करके काला धन मिट जाएगा, मिट जाएगा। कोरोना के समय उन्होंने कहा, जैसे मोबाइल फोन की लाइट जली हुई है, उन्होंने कहा मोबाइल फोन की लाइट जलाओ कोरोना खत्म हो जाएगा, थाली बजाओ। और आपने, आपने अपनी आँखों से देखा, नरेंद्र मोदी जी ने कहा थाली बजाओ, थाली बजाओ, मोबाइल फोन की लाइट जलाओ। और भोपाल में, मध्य प्रदेश में लाखों लोगों ने, लाखों लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिला, कोरोना की दवाई नहीं मिली, घोटाला हुआ और लाखों लोग मध्य प्रदेश में मरे। यह है इनकी राजनीति।
और बात यहाँ नहीं रुकती दोस्तों, कायदे से इस खबर की चर्चा और इस पर डिबेट तमाम न्यूज चैनल्स को करनी चाहिए थी, मगर पूरी तरह से खामोश है। और मुद्दा क्या है? नरेंद्र तोमर के बेटे देवेंद्र तोमर का दूसरा वीडियो अब वायरल हो रहा है, जिसमें वो कथित तौर पर 500 करोड़ की रिश्वत की बात कर रहे हैं।
मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। मैं यह दावा नहीं कर रहा हूं कि वो रिश्वत ले रहे हैं, रिश्वत ली नहीं ली, मगर मेरा सवाल है कि क्या उस वीडियो की सत्यता की जांच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? सबसे बड़ी बात, पहले वीडियो में देवेंद्र तोमर अपने पिता के एड्रेस की बात करते हैं, कृष्णा मेनन मार्ग की, भाभी जी की बात करते हैं। नहीं नहीं नहीं, नहीं भाभी जी पापड़ वाले नहीं, भाभी जी यानी या तो देवेंद्र तोमर की पत्नी या नरेंद्र तोमर की पत्नी। तो क्या इस मुद्दे की जांच होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? क्या CBI को दबिश डालनी चाहिए नहीं डालनी जानी चाहिए? तो ये तमाम सवालात हैं जिनके जवाब दिए जाने चाहिए मगर नहीं दिए जा रहे। राहुल गांधी ये सवाल कर रहे हैं, सुनिए राहुल गांधी क्या कह रहे हैं।
पहली बार मैंने देखा इनका मंत्री है तोमर नाम का, नाम सुना होगा आपने, सुना है? उसके बेटे का आपने वीडियो देखा? देखा? वो भैया, भाई और बहनों, वो किसके पैसे की बात कर रहा था? जो कह रहा था दस करोड़ इधर जाएंगे, पचास करोड़ उधर जाएंगे, सौ करोड़ उधर जाएंगे, इसको उस बैंक अकाउंट में डालो, इसको उस बैंक अकाउंट में डालो, वो किसके पैसे की बात कर रहा था? आपके पैसे की बात हो रही थी वहां पे, मध्य प्रदेश की जनता के पैसे की बात कर रहा था। सौ करोड़ इधर डालो, पचास करोड़ इधर डालो, दस करोड़ उधर जाएगा, आपके जेब का पैसा है। और इनके सब के सब मंत्री करते हैं और यहाँ के चीफ मिनिस्टर सारे के सारे भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। देवेंद्र तो, तोमर का वीडियो, महाकाल कॉरिडोर का स्कैम, मिड डे मील का पैसा, व्यापम घोटाला सबसे बड़ा, एक करोड़ युवाओं को नुकसान पहुंचाया, चालीस लोग मर गए, कोई इंक्वायरी नहीं। पटवारी एग्जाम स्कैम, एमबीबीएस की सीट बिकती है। मगर एक बात है भाइयों और बहनों, नरेंद्र मोदी मध्य प्रदेश सरकार के जो स्कैम्स हैं उनकी कोई भी इंक्वायरी नहीं कराते, ना CBI, ना ED, ना इनकम टैक्स। तोमर जी के बेटे का वीडियो आता है, कोई इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं, कोई CBI नहीं, कोई ED नहीं।
राहुल गांधी ने इस बयान के जरिए कई मुद्दे उठाए दोस्तों। मध्य प्रदेश सरकार के भ्रष्टाचार का भी जिक्र किया है। याद कीजिए, इससे पहले जब Priyanka Gandhi वाड्रा ने यह सवाल किया था तो 40 जगहों पर उनके खिलाफ एफआईआर कर दिया गया था। जब चुनावी मौसम होता है तो विपक्ष तो सवाल करता है ना सरकार से, तो भाजपा इतनी छुई मुई कैसे है? हुँ? क्या विपक्ष के सवालों से आप डर गए? जब आप विपक्ष में थे तब क्या आप सवाल नहीं किया करते थे? हा? मैडम तो सिलेंडर लेके बैठ जाती थी। तो कहने का अर्थ यह है कि जब आप विपक्ष में थे तो आप सवाल करते थे। जिन जिन राज्यों में आप विपक्ष में हैं आप सरकार से सवाल करते हैं। तो क्या सवाल करने के लिए, बयान देने के लिए आप पुलिस केस कर देंगे? हुँ? सवालों का जवाब दीजिए, भ्रामक और झूठा प्रचार मत कीजिए। प्रधानमंत्री के पद की एक गरिमा होती है, प्रधानमंत्री का पद और प्रधानमंत्री की भाषा एक स्टेट्समैन जैसी होनी चाहिए। मगर ऐसा लग रहा है कि उस कर्तव्य को अक्सर प्रधानमंत्री भूल जाते हैं राजनीति की आपाधापी में। मैं उम्मीद करता हूं कि इन चीजों को दोहराया नहीं जाएगा, क्योंकि जब ये चीजें दोहराई जाती हैं तो भारतीय राजनीति का स्तर गिरा हुआ है, जो वैसे ही बारह के भाव गया हुआ है। ठीक है, Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।